उत्तर परदेश से बड़ी खबर आ रही है उत्तर परदेश के बिरहारी चैनपुर से बीजेपी विधायक राजेस मिस्रा की बेटी साक्सी मिस्रा का एक और वीडियो सामने आया है इसमें साक्सी ने अपना दर्द बया करते हुए कहा हमें धमकिया मिलने का सिलसिला थम नहीं रहा है मजबूरी में हमें भगोडों की जिन्दगी जीनी पड़ रही है साक्सी ने एक बार फिर आरोप लगाया की अंतर जातिय विवा करने की वज़े से पिता भाई वा उनके सहयोगी उसे वा उसके पती को जान से मारने की धमकी दे रहे हैं पतादे की साक्सी ब्रहमण है और उसके पती अजितेस दलित समुदाई से तालुख रखते हैं गौर तलब है कि करीब दो महीने पहले साक्सी वा अजितेस के दो वीडियो सोशल मीडिया पर वाइरल हुए थे इसके बाद साक्सी वा अजितेस ने इलाबाद हाई कोट में याचिका दायर की थी तो कोट ने इस दमपत्ती अजितेश के माता पितावा उनके वकील को पुलिस उरक्षा मोहया कराने का आदेश दिया था बतादे की 4 जुलाई को शादी करने वाले शाक्षी वा अजितेश राजधाने दिल्ली में 3BH के किराई पर लेकर रह रहे हैं और दो पुलिस कर्मी 24 गंटे उनके घर के बहार तैनात रहते हैं टाइल्स का कारोबार करने वाले अजितेश ने बताया पुलिस कर्मी हर जगे हमारे साथ होते हैं हमें इंटरनेट के माध्यम से धमकिया दी जा रही हैं जिससे हम काफी डरे हुए हैं साकसी ने कहा हर जगे लोग हमारे वीडियो देख रहे हैं हमें रोजाना वटसेप फेस्बूक पर धमकिया मिल रही हैं कुछ लोग हमारे बारे में जूटी खबरे फैला रहे हैं और हमें धमका रहे हैं कुछ समय पहले किसी ने यूटूब पर फेक न्यूज डाली थी जिसमें बताया गया था कि मैंने अजितेश को तलाग दे दिया है इसके अलावा मेरे प्रेगनेंट होने की जूटी खबर भी फैली थी साक्षी के मताबिक उन्होंने बोपाल के कॉलिज से पत्रकारिता के कोर्स में अपलाई किया था लेकिन डर की वज़े से एंट्रेस एक्जाम नहीं दे सकी शाक्षी ने बताया कि वह मुंबई में तीन महीने का एक्टिंग का कोर्स करना चाती है लेकिन उन्हें डर है कि शुरक्षा कारणों के चलते वह है शायद इसे कंप्लीट कर पाए अजितेस ने कहा हमारी शादी के मुद्दे की वज़े से मेरी पत्नी की पढ़ाई परभावित हो रही है मेरे कारोबार पर असर पर रहा है मेरे लिए काम करने वाले ही कारोबार समाल रहे है शाक्षी ने कहा यूटूब पर जोटी खबरे फैलाने वाले कुछ न्यूज चैनल के खिलाफ मैंने शिकायत की थी लेकिन पुलिस ने कोई कारवाई नहीं की बरेली के थानों के पुलिस अफसर पल्ला जाड़ते हुए कहते हैं कि यह उनके अधिकार छेतर में नहीं आता हमें ना तो समाने जिन्दगी जीने का मौका मिला और ना ही समाने लोगों की तरह शादी करने का यहां तक की शादे के बाद से अब तक समाज की वज़े से हम भगोडों की जिन्दगी जी रहे हैं बरेली के वीर सावरकर नगर में रहने वाले अजितेस के पिता हरिस कुमार कहते हैं कि उन्हें शाक्सी के पिता की योर से धमकी का कोई भी कॉल नहीं आया इसके बावजुद वह स्थाने लोगों की वज़े से डर के महल में जी रहे हैं उनका कहना है कि लोग अब तक शादी को भूल नहीं पाए हैं सोशल मेडिया पर अजितेस को मिलने वाले मैसेज देखकर हमें भी डर लगता है अगर आपको ये खबर अच्छी लगी तो लाइक करें जादा से जादा शेर करें और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें धन्यवाद इन वीडियो के वाइरल होने के बाद अंजान लोग हमें कॉल करके टेक्स मैसेज करके और वाटसेप मैसेज करके जान से मानने की धमकी दे रहे हैं वे शादी करने के फैसले को लेकर हमें गालियां देते हैं अपने किराय के घर के अलावा हमें कहीं भी शुरक्षित मैसूस नहीं होता